जैहिन गाइस, now we start our next video lecture, अपनी कड़ी को आगे बढ़ाते हैं, मैं धर्मेन कुमार दुबे अपने चैनल पर आपका स्वागर करते हैं, चलते हैं, चैलेंज सिरीज के जो कोस्टन से शुरू करते हैं, ये हमारा पार्ट बी का कोस्टन है, राइट, और हमने 2019, दिसंबर और जून के जो टेकनिकल कोस्टन हैं, ऐसे कोस्टनों को हमने पीक अप किया है, और भी बहुत शारी बात हैं, हमारे हां आप्संस पे होंगी, किस तरीके से कोस्टन साओ डपलॉप होंगे, कैसे बनाए जाएंगे, तो चलते हैं, कोस्टन स्ट करते हैं, क्या है, कि लिए A and B be invertible and cross and matrices, अब यहां keywords आ गया न, invertible matrices, यानि यह दो matrix A and B है, वो invertible है, with entries in R, this is also a keywords, such that A, B is diagonalizable, again that is the keywords, यहां कितनी बात हैं, दो matrices are invertible है, उनकी entries, real numbers से आती है, और A, B, diagonalizable है, with eigenvalues, lambda 1, and also 1, lambda R, तो which are following is not, यहां not है, और यहां always true है, ठीक है, यह सब बात हैं बड़ी seriously, ध्यान से पढ़ने हैं, questions के एक एक words को, not always true पर हमें बस त्रिक मारना है, अब यहां देखिए, जब आप options पढ़ेंगे, first B is invertible, B is diagonalizable, B is equal to A, B, आई-इन values आप दिए, R, lambda 1, and also 1, lambda 1, तो ध्यान आपका जाएगा, कि not necessarily true, तो अगर दो matrix A, B, यह जिनके बारे में, सिर्फ invertible होने का, या diagonalizable होने का दावा है, तो हाँ A, B is equal to B, A हो, कि सबको पता है, कि matrix multiplications in a general commutative नहीं होता है, तो इसका मतलब क्या है, कि यह मेरा जो है, equal दिया है, तो यह गलत है, अब पार्ट B का पार्ट है, examination hall में आपको time नहीं है, तो आप tick मारके आगे हो जाएगे, वर अला लेडिया tick लगा है, तो do not worry, अब आप absence पढ़े और सीधे आगए, कि यह मेरा सही नहीं है, और यहाँ not true की बात कही गई है, आप आगे होगे, अगर इसके थोड़ी यह analysis करनी है, तो हमें तो examination साल में नहीं है, कि analysis कैसे करेंगे, देखिए, कहाँ है कि BA is invertible होगा क्या, सीधा सह सबाव है, कि BA is equal to determinant of BA क्या है, determinant of B into determinant साफे सबको पता है, और B invertible है, A invertible है, तो not is equal to 0, hence BA is also invertible, तो अगर AB invertible है, तो BA invertible होने का 100% दावा ह है, लेकिन यह इसके equal होगा, यह दावा नहीं, दूसरा यहां absence second को technical बनाया क्या है, क्यों, ज़रा समझे ध्यान से, कि आगर हमारा matrix AB invertible है, A और B invertible है, तो हमें पता है कि AB जो होता है, वो BA के similar होता है, मैं ऐसे लिख सकता हूँ, अगर inverse इजिस्ट करेगा, तभी यह similar होग otherwise यह similar नहीं होगा, पता है न, कि अगर कोई भी हम P inverse AP is equal to, अगर B लिखते हैं, जहां P invertible matrix है, तो A and B both are the similar matrix, और similar matrix की सब कुछ same होती है, यानि एगर A diagonalizable है, तो B diagonalizable है, अब नेट वाले ने यह नहीं पूछा आप से, कि AB is similar to BA, नहीं, उसने diagonalizable की बाद पूछी है, अब यह देखिए, अगर AB diagonalizable है, तो BA natural similar to BA, तो उनका सब कुछ same होता है, अगर एक matrix diagonalizable है, तो दुसरा matrix भी diagonalizable हो जाएगा, तो यह बात भी मेरी तया है, under the conditions of the similarity, कि AB और BA similar होंगे, और AB diagonalizable है, तो BA भी diagonalizable होगा, तो यह बात भी 100% सकते है, लेकिन यह 100% सकते नहीं, यह necessarily true नहीं है, पूछें, यह always true, अच्छा, आइगन values आप BA, यह होगा, क्या है, कि AB की जो आइगन values होती है, वही आइगन values हमारी BA की भी होगी, अगर हमारे matrix बोथ A and B are square matrix है, लेकिन अगर rectangular matrix है, तो हम यह दावा नहीं कर सकते हैं, वह हैं कि 0 का भी concept आता है, बहराल जे वैसे question आएंगे तो आइगन values आप AB and BA बोथ हार दस हैं, तो यह तो भी बात 100% रहेंगे, तो इस questions के पीछे हमारी जो लाजिक थी, नहीं बस यह ही था, कि हम questions के अगर options को ध्यान से पढ़ते हैं, तो पढ़ते ही मुझे एक idea मिल जाएगी, कौन सही है, कौन गलत, चलते हैं, next questions की और movement करते इसका देखी, यह part B के questions हो, which of the following is Zardin canonical form of this, पता है न, कि यह वो मैट्रिक्स है, इसकी सारी इंट्री सेम है, तो ऐसे मैट्रिक्स की आइगन value 1 होती है, याद रहनी चाहिए, नहीं, सारी rank 1 होता है, और आइगन values हमारी यह होती है, इन माइनस 1 टाइम स्था, और एक value इनका सम होता है, अगर A इंट्री है, तो इन नहीं हो जाए, तो एक आइगन value यहां, 3 हो जाए, इन नहीं, तो हमारे case में क्या होगा, 3 आडर का है, तो 0, 0, दो इसकी आइगन value 0 होगी, और एक value मेरी 3 हो जाए, हमसे जाडन canonical form के बारे मे पुछा है, मुझे पता है कि हर matrix आपने जाडन canonical form के similar होता है, तो जब भी कमी ऐसे questions हो, part B में होना, तो सिर्फ इस concept को आप ध्यान में रखिए, कि आगर हम जो भी इसका जाडन canonical form निकालेंगे, इसका जो rank है, उस matrix का भी rank होना चाहिए, अब यहां rank 1 है, तो यहां तलास कर यह कि ऐसा कौन सा matrix दिया, जिसका rank 1 है, इसका rank 1 नहीं है, इसका rank 1 नहीं है, इसका rank 1 नहीं है, तो एक चानरेशन हाल में बैठे हैं, खटदे मार के आप आगे हो जाएंगे, बट मैंने प्रूफ नहीं किया, कि option 1 is the 2, अब हम यहां प्रूफ करने जा रहा है, और सबसे देखते हैं कि यही क्यों सही है, यह तो यह हो गया, कि rank जो होगा, सेम होगा, तो उसकी अनुसार हमने मार दिया, अगर इसका rank 1 है, तो जो भी जार्डन कैनोनिकल फार्म बनेगा rank 1 का ही होना चाहिए, और rank 1 के वल option 1 ने सही है, इसका मतलब यह possibility बनती है, लेकिन मैं यह त जार्डन कैनोनिकल फार्म बनते हैं, तो अब हम यह नहीं बता सकते हैं कि यह similar to j1 कि यह similar to j2, लेकिन यह तो पक्का हम बता सकते हैं कि कम से कम एक के वो similar होगा, और जिसके similar होगा, उसी के साथ सारी हो condition होगी, तो अब हम जड़ा इसका जार्डन कैनोनिकल फार्म निकालत polynomial पता होना चाहिए, तो minimal polynomial कैसे लिखेंगे, characteristic polynomial को divide करता है, और सारी eigen value जो अपने पास रखता है, तो एक तो 0 होगी, तो एक्स होगया, और एक एक्स माइनस 3 होगी, यह हमारा होगा R, एक्स स्क्वाइर, एक्स माइनस 3 होगा, यानि दो possibility मेरी minimal polynomial की बनती है, अब चलते हैं देखते हैं क्या जार्डेन कैनोनिकल फार्म होगा पहला हम बनाते हैं जब मिनिमल पालिनामिवल मेरा यह है तो क्या बनेगा यहाँ टू है यहाँ वन है तो तू वन क्लस वन ए हो गया और फिर वन वन है तो फिर वन वन ही यही लिखा जाएगा तो हमारा जो sitzen करनो尼 forskानिव बनेगा इक बलाग बनेंगे एक बलाग क्यह हो गया दूसरा मेरा वो गया और इडृड मेरा वो है कि एक यह हो गया druी चैनो क्या होगा जब मीनिमल पालिनामी ये प्या होगा अगर यह कसी स्कॉएर है तो फिर क्या होगा यहां भी square है इसकी meaning क्या होगी कि हमारा Zard Silicon Canonical Form का जो एक Block बनेगा, I value 0 के corresponding हो 2 order का होगा, तो 2 order कैसे बनता है, 0 हो गया, 1, 0, 0, 0, 0, यह Block मेरा बन गया, 2 order का, और एक तो 3 as it is रहेगा, ओके, बात समझ में आ गई, यानि, एक के, इस Matrice के जो जार्डन Canonical Form बने, वो Z1 बना और Z2 बना, अब अपने आप option पे आ जाईए हमने पूरे questions को proof कर दिया है अब जब option पे आते हैं तो क्या होता है तो इसमें देखिए अब यहाँ अगर आप देखते हैं तो तू जो option दिया है न वह इसके corresponding दिया है लेकिन क्या होगा कि यह similar जो है न इसके नहीं होगा और similarity कैसे proof करते हैं पता है न सिमिलर्टी प्रूब करने का एक तरीका है कि इस matrix का z and canonical फार्म जेवन या जेटू इसमें से कौन सिमिलर होगा वह यह बात प्रूब करता है कि जीयम आफ जीरो यहाँ जो है वो जीयम आफ जीरो जेवन आफ जीटू जीरो जिसके इक्वल होगा और जीयम आफ थ्री और जीयम आफ थ्री और यहाँ वही जेवन और जीयम आफ थ्री जीटू मतलब क्या होगा कि इस मैट्रिस की जो आईगेन वेलूज है उसकी जीयमेट्रिक मल्टिपलिसिटी जिस कैनोनिकल फार्म के इक्वल आएगी वही सिमिलर होगा तो देखिए अगर हम निकालते हैं इसका हम यहाँ निकालने नहीं जाएंगे टाइम नहीं किल करेंगे आप इजीवे में निकाल सकते हैं अगर मैं इस मैट्रिस की जीरो के करिस्पांडिंग अगर आईगेन वेक्टर्स निकालना चाहेंगे तो क्या आएगा भई जीरो के करिस्पांडिंग निकालेंगे टो देखीए वन वन उगा राइंग रहनों है ठीक अब मैंने हाय रहा किटने इंडिपेंडेंटट वारी डिवल्स होंगे दो मेरे इंडिपेंडेंडेंडेंड से यहां यहां इसका जीम आफ जीरो जो एक है और इसका अगर आप निकालते हैं तो इसके इसके इकल नहीं होगा तो यह सिमिलर नहीं हो सकता यानि यह जो मैट्रिक्स है वो जेवन के सिमिलर है इसके सिमिलर राइट बहुत समझ नहीं लेकिन देने को तो यह भी दिया लेकिन अगर यही कोस्टन पासबिल्ट उसका कि इसके जाड़ कौन कौन जाड़न करन उनकल खार्म की पासबिल्टी है तो फिर यह दोनों आपकर स कि इस कोस्टन के पीछे लाजिक और कंसेप्ट क्या है कि एक है यह फिर खूम जो हमारा दिया है और क्यूद्ध और फिर डाइमेंशनल वेक्टर स्पेस के वे एक्टर है जहां यहां और वी बिदो मैट्रिक्स है इन्टू भी मैट्रिक्स होका और अवी जीरो होने का कि नल इस्पेस एक्चुवल में यह दिया है और डायरेक्ट न कहकरके नल इस्पेस आफ एक्वल तो भीवन दिया है अब भीवन के बारे में इस तरीके से लिख दिया खेर नेट वाले ऐसे कोश्टन तो लिखते ही रहेंगे ता अब उसी तरीके से वी-टू आपका क्या यह मैं बस लिख रहा हूं बड़ आप एक्जामिनेशन में सब थोड़ी लिखेंगे यह सब दिमाग में चलेंगी नेक्स्ट नल इस्पेस आफ एजो मेरा है वह भीत्री है राइट आप्शन में क्या है पूझा है कि नैसे सरली टू है कौन हंडेट परसेंट सही है कि आप्शन वन और टू है इसी कहां उल्टा गेम खेला है मतलब वनली पार्ट है ना इस पे खूब बनते हैं भाई को सब्सक्राइब नेशरी पार्ट में कम बनेंगे कुछ सफिसियन पार्ट में तूरा आदम थोग के भाव से कोस्टन रहता है यह देखिए आप्शन वन औ इंवर्टिबल हें फिर यह और एक यह देखिए कैसे अप्रोच करेंगे कैसे लगाएंगे लेट Can Sum अभी यह यह त्हों gonna कैसे स्व था कि जिद्णेज्न इल्टी चैसे कड़िया ऑढ़ाए नचने यंश्म कुर्णीव होता है कि rank of a b plus nullity of a b is equal to कितने dimension पर एक गेम चल रही है 3 dimensions पर आ रही है is equal to 3 और यह भी हम लिखेंगे rank of b plus nullity of b is equal to 3 इसको equal करिए rank of a b plus nullity of a b is equal to rank of b plus nullity of b अब question में क्या कहा है कि null space आप जो a b है वो मेरा भीवन है यह दिया हुगा है dimension आप भीवन is equal to dimension आप भीटो इसका मतलब क्या है कि nullity of a b is equal to nullity of b के same है यहनि nullity of a b is equal to nullity of b फिर क्या होगा this implies rank of a b is equal to rank of b यह मेरी बात आ गई ना निकलके कि जो rank of a b है और rank of b हो गया यह कब होता है पता है आपको एक result है कि if a is invertible matrix अगर a हमारा invertible matrix है यह हमारे पास relation होता है कुछा उल्टा है कि rank of a b मतलब अगर यह dimension इसका से मैं इनवर्टिवल होगा या नहीं साथ कि अगर a invertible है तो इसका दावा होता है यानि तीसरे का दावा नहीं होगा ऊसी तरीके से दूसरे का दावा नहीं होगा कि यह हमारा rank of AB किसी तरीके से by that result हम इसे से क्या निकालेंगे यहां तो यह इनवर्टिबल की बात तो उचा है अगर यही यहां लिखता कि एगर बी इस इनवर्टिबल देन डिफिनिटली यह बात में रिशाई होगी लेकिन यह तो लिखा नहीं तो आप संथ्री इस दराई तो इस कोस्टन के पीछे जो लाजिक और कंसेप्ट रही है ब किया अब हम पार्ट सी को यहां फीक प्लिक हैं जोंतब्त पार्ट अपर्ट सी में आते हैं देखने के पीछे लाजिक का क्या है अब यहां की युबड्स द्यान दीजिए गया है कि में ओमेगवाट हो व्युव्यूब अज्रू के बारे में पूछा है कि एगर a cube identity है तो then eigen values of a are one omega omega square होगा क्या यह हम दावा कर सकते हैं if a cube identity है then every eigen values of a is in the set इसका दावा कर सकते हैं क्या if the eigen values of a are मतलब अब question number second का यह if है तो यह only if है देख रहा है ना अभी हम कैसे इसके पहले questions की बात कर रहे थे किसी SIR net वाले इसी पर question बनाएंगे और इस साल भी इसी पर question बनेगा भरमार होगी अगर यह part आपको clear है तो फिर आपको crack करने से अच्छे number से कोई नहीं रोग सब्ता है if a given value of a is in the set then a cube identity होगी क्या चली आते हैं देखते हैं पहला क्या है कि a cube identity दी हुई है तो फिर क्या होगा सबको पता है कि यहां से क्या लिखते हैं यह relating polynomial बन लगेगा वह x cube minus 1 होगा right minimal polynomial conditions क्या होगी यह relating polynomial को divide देगा तो factor करिए तो factor होगा इसका x minus 1 और x square plus x plus 1 यह हो गया अगर हम इसके थोड़े factor करने की बात यहां करें क्योंकि यहां c पर बात कही है तो हम यह जो है न लिख सकते हैं यहां इसका factor करेंगे क्या है पता है न x minus omega और x minus omega इस पर यह आता है इसका factor चलिए बाहरा यह इसका हमारा factor हो गया तो minimal polynomial क्या हो सकता है राइट नहीं यह तो h of x ठीक है चलिए minimal polynomial what is the minimal polynomial minimal polynomial को divide करता है तो x minus 1 हो सकता है और x square plus x plus 1 हो सकता है और x minus 1 और x square plus x plus 1 हो सकता है यह minimal polynomial मेरे यह हो सकता है अगर minimal polynomial यह हुआ तो यह identity हो जाएगी अगर minimal polynomial मेरा यह हुआ तो matrix होगा मेरा diagonalizable नहीं होगा और यहां से जो इसकी eigen values आएगी omega और omega square आएगी दोनों इसके हमारे complex roots हो जाएगी अच्छा अगर यह eigen values आगई minimal polynomial इसकी eigen values 1 omega omega square हो गई यह बात मेरी हो गई तो चलिए आएगे देखते हैं क्या आवका a cube identity है देन आइगेन values आफ यह हो सकता है नहीं साब कोई जरूरी नहीं है कि आगर हमारा minimal polynomial यह ले हो गया तो उस case में यह तो identity हो जाएगा और यह identity हो जाएगा तो a cube तो i आएगा बट a के identity होने से सारी आइगेन values one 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 हो जाएगी यह तो होगा नहीं right cancel होगे आई कि दावा नहीं कर सकता है second में है कि if a cube is equal to identity then every आइगेन values आफ ए आगी जिन्दस है यह हम दावा hundred percent कर सकते हैं कि आइगेन values मेरी क्या होगी क्या से देखिए जो minimum polynomial यह यह तो one की बात होगी omega की बात होगी omega square की बात होगी क्यानि जो आइगेन values आएगी वो इसी set से आएगी और यही तो बात तो पूछ रहा है कि क्या आइगेन वेलू इसी set से आएगी क्या एस hundred percent हो गई बात है अब यहां इसको घुमा दिया है कि इस आइगेन वेलू आफ ए आर नहीं नहीं साथ यह पाइट नहीं है second का only if a है सारी हां ध्यांदी देगो यह है गलती से बात बोल दी गई only if a है फोर जो है हमारा second का only if पाइट है थर्ड तो state forward है कि इस आइगेन वेलू आफ यह यह दिया हुआ है तो यह क्यों आइटेटी होगी क्या तो सीधी सी बात हो गई न कि यह की आइगेन वेलू जह है third order का है तो फिर यह तीन होगा तो हमारा characteristic polynomial क्या होगा x minus 1 यह माइनस ओमेगा और यह होगा इसको अगर साल्व करेंगे तो यह आएगा और कैली हेमिल्टन थेवर्म यह कहता है हर स्क्वाइर मैट्रिक्स अपने characteristic polynomial को satisfy करता है तो फिर तो एक यूव इस इकॉल टू आइडेंटिटी हंडेट पर्सेंट होगी राइट अगर यह आइगेन वेलू जह है तो यह हमारा characteristic वाइनायमिया लोगा और उस केस में एक यूव आइडेंटिटी जा जाए फोर क्या है सेकेंट का वनली पार्ट है मतलब सफिसेंट है कि फिवरी आइगेन वेलू जापके इस इंद सेट देखिए कि भरी यहां से पूरा उठाईए यह और देखिए यही पहले पूछा है दिखिए इसमें क्या पूछा है कि अगर आईसा है तो यह होगा क्या राइन आजीव इनके बीच में होगी तो मैट्रिक्स यही होगा ऐसा हम दावा कर सकते हैं कि चलते हैं अगर यहां सी नहीं लिखा होता ना तो अगर आर लिखा होता तो आप संथ फोर हंड्रेट पर्शेंट राइट हो कि इस आप संस को ले करके भी बवाल उसमें मचा था बट यहां सी लिखने से चीज़े नहीं होगी देखिए कि आगर हमें कैंपेनियन मैट्रिक्स अगर बना ले हैं देखिए मैं कैसा कंपेनियन मैट्रिक्स बना तो यह हो गया इसकी आइगन वैलू जो है हमारी वन ओमेगा ओमेगा स्क्वाइर से राइट इफिवरी आइगन वैलू जाफ यह इस इन दसेट एक यूव आइडेंटिटी यह क्या नहीं साहब इसका जो हमारा करेक्स्टरिस्टिक पर नामियल निकलता है क्या होता है वन प्ल प्लस ओमेगा स्क्वाइर एक्स प्लस एक्स क्यूव यह होगा और इस केस में एक्यूब इस इक्वल टू आइडेंटिटी यह राइट हम कैसे दावा करेंगे यह तो यह होगा न और यहां अगर आप लिखते हैं कि क्रेस्टरिस्टिक वाली नामियल जो है इसक्वाइर मै प्लस ओमेगा ए फ्लस वान इस एक्वल टू फिर यह बात होगी यहां सी की बात है न तो मुझे ध्यान देना पड़ेगा एकी जो इंट्री है मैं सी से भी लिख सकता हूं लेकिन अगर यहां आर लिखता तो मैं यह नहीं लिख सकता हूं ऑल्युक्ति ने सही होने का मैं दावा लिखता हूं राइट वन होने की बात मेरी यहां तो मुझे उमीद है इस कुस्टन के पीछे जो लाजिक और कंसेप्ट रही होगी बात आपको बिल्कुल समझ में आ गई होगी इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट है कमेंट बाक्स में आप जाएं करते हैं नेक्ट वीडियो लेक्चर्स में अगेन हम उसका जबाद देंगे तो थैंक्यू गाइस जैने